एक तरफ चौधरी रुद्रसेन और एक तरफ प्रदीप चौधरी, तो गुर्जर समाज फिर किस प्रकार से निर्णय कर पाएगा?
और पूरा gujjar samaj इसका ऋणी है और आने वाले समय में पांच विधायकों में भी एक राज्य स्तर का पद हमसे दिया गया और क्या हम इसी लायक हैं? दादरी में क्या प्रकरण हुआ, उसमें हमारा अपमान हुआ। और देखिए इसमें विपिन जी, जो हमारा सम्मान करेगा gujjar samaj उसी के साथ रहेगा। चौधरी वीरेंद्र सिंह जी हैं, राष्ट्रीय लोकदल कोटे से कैबिनेट मंत्री बने थे। अगर चौधरी वीरेंद्र सिंह पार्टी ना छोड़ते तो राष्ट्रीय लोकदल चौधरी वीरेंद्र सिंह बड़े नेता हैं, उतना उन्होंने सम्मान नहीं मिल रहा। परंतु मदन भैया को ही क्यों टिकट दिया? उन्होंने गुज्जर कौम को याद रखा कि ये कौम बहुत बहादुर कौम है।
स्थिति क्या रहेगी?
चुनाव जीतेंगे जी। अगर यहाँ से choudhary rudra sain जी का टिकट हो गया राष्ट्रीय लोकदल से।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। उत्तर प्रदेश के पूर्व डिप्टी सीएम रहे स्वर्गीय चौधरी बाबू नारायण सिंह जी के पौत्र मीरापुर से विधायक chandanchauhan को राष्ट्रीय लोकदल का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। यानी एक बार फिर से राष्ट्रीय लोकदल अध्यक्ष jayantchoudhary ने, राष्ट्रीय लोकदल ने gurjar samaj को बड़ा सम्मान देने का काम किया है। इस सम्मान के बाद gurjar samaj उत्साहित भी बहुत है। तस्वीरों में आप जिस शख्स को देख रहे हैं इनका नाम चौधरी सुखदेव सिंह है और gurjar samaj के बड़े सम्मानित व्यक्ति हैं। इनसे बातचीत करेंगे और ये जानेंगे कि आने वाले लोकसभा चुनाव में क्या gurjar samaj भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर राष्ट्रीय लोकदल का रुख कर सकता है, क्योंकि राष्ट्रीय लोकदल jayantchoudhary gurjar samaj को लगातार सम्मान देने का काम कर रहे हैं। चौधरी सुखदेव सिंह जी, सबसे पहले तो हिंदुस्तान 24 पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं।
बहुत बहुत धन्यवाद जी विपिन जी।
चौधरी सुखदेव सिंह जी, मेरा आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि chandanchauhan की ताजपोशी को आप किस प्रकार से देख रहे हैं, खासकर gurjar samaj किस प्रकार से देख रहा है?
chandanchauhan को जो जिम्मेदारी राष्ट्रीय लोकदल ने दी है, इसके लिए पूरा gujjar samaj बहुत ही उत्साहित है। इसके लिए हम जयंत जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और पूरा gujjar samaj इसका ऋणी है और आने वाले समय में इस ऋण को उतारा भी जाएगा। और जो सत्ताधारी पार्टी है इन्होंने हमें कुछ नहीं दिया। जो उम्मीद हमें इस पार्टी से थी उस उम्मीद पर ये पार्टी खरी नहीं उतरी, इसमें कोई शंका नहीं है। पाँच पाँच विधायक हमारे समाज के हैं और पांच विधायकों में भी एक राज्य स्तर का पद हमसे दिया गया और क्या हम इसी लायक हैं?
दूसरी पार्टियों ने हमारे साथ क्या नहीं किया। दादरी में क्या प्रकरण हुआ, उसमें हमारा अपमान हुआ। जहाँ भी देखे गुजरों का अपमान हो रहा है। एक राष्ट्रीय लोकदल ऐसी पार्टी है जिसने हमारे समाज का इतना मान सम्मान किया और उसका हम बहुत तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। और देखिए इसमें विपिन जी, जो हमारा सम्मान करेगा गुज्जर समाज उसी के साथ रहेगा। अब की बार गुज्जर समाज भटकने वाला नहीं है। तो राज्य मंत्री का पद दिया है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। दूसरे समाज के लोग एक एक एमएलए बन रहे, कैबिनेट मंत्री तक बन रहे, और गुज्जर समाज को जो बढ़ावा चौधरी परिवार ने दिया है, मैं तो मानता नहीं इतना किसी ने सम्मान दिया हो। आज तक तो किसी ने इतना सम्मान दिया नहीं।
आप अभी कह रहे हैं कि चौधरी परिवार ने, यानी jayantchoudhary के परिवार ने गुर्जर समाज को पहले भी सम्मान दिया, क्या क्या सम्मान दिया?
देखिए, चौधरी वीरेंद्र सिंह जी हैं, राष्ट्रीय लोकदल कोटे से कैबिनेट मंत्री बने थे, पशुधन मंत्री। उन्होंने इतने लड़के लगवाए गुज्जर समाज से भी और अन्य समाज से भी। समाज के अंदर एक इतनी बड़ी जागृति आई उनके मंत्री बनने से कि आज जो बच्चे नौकरी पर लगे, आज उनके परिवार जयंत की या चौधरी अजीत सिंह की वजह से आज वे बहुत अच्छी तरक्की कर रहे हैं। सम वे शिक्षित भी शिक्षित थे और उनकी आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत है। तो ये चौधरी अजीत सिंह की ही then है। उसके अलावा 89 में चौधरी यशवीर जी को, डॉक्टर यशवीर जी खादी ग्रामोद्योग के चेयरमैन बने थे। ये भी चौधरी परिवार की ही बदौलत थी, जो पद इतना बड़ा पद पूरे भारत का हमने मिला था। और उसके बाद में जज साहब हैं बलवीर सिंह जी, हाई कोर्ट के जज रहे, सुप्रीम कोर्ट के जज रहे, न्यायाधीश के पदों पर रहे। ये शुरुआत की जो जड़ है, जो शुरू की जो नींव है, ये चौधरी परिवार की है। बाकी तो फिर सत्ता आती रहे, कभी कांग्रेस की आती है, कभी किसी की आती है, परंतु शुरुआत की जो जड़ मजबूत करने वाली गुजरों में इस परिवार पर थी, वह चौधरी परिवार की थी।
जिस तरीके से आपने चौधरी वीरेंद्र सिंह जी का जिक्र किया, राष्ट्रीय लोकदल को छोड़ने के बाद उन्होंने चुनाव भी लड़े लेकिन वो सफल नहीं हो पाए। तो आपको लगता है कि राष्ट्रीय लोकदल का यदि साथ उनके साथ रहता तो चौधरी वीरेंद्र सिंह फिर चुनाव जीत जाते?
बिल्कुल, अगर चौधरी वीरेंद्र सिंह पार्टी ना छोड़ते तो राष्ट्रीय लोकदल और हमारे समाज के लोग मतलब बिल्कुल भी नहीं वहाँ से चुनाव जीतते, क्योंकि वहाँ से अब भी चुनाव जीत रहे हैं दूसरी मतलब जाट बिरादरी के, और जो इनका टिकट होता तो राष्ट्रीय लोकदल का जो जाट वोट बैंक है वो चौधरी वीरेंद्र सिंह को मिलता। तो बस भटक गए मैं।
भाजपा में आने से ठीक एमएलसी बन गए, उतना सम्मान नहीं मिला। चौधरी वीरेंद्र सिंह का बहुत ऊंचा कद है और जितने ऊंचे कद के चौधरी वीरेंद्र सिंह बड़े नेता हैं, उतना उन्होंने सम्मान नहीं मिल रहा। ये इसके लिए हम दुख प्रकट करते हैं।
चौधरी सुखदेव जी, अब मेरा आपसे सवाल ये है कि 2024 में लोकसभा का चुनाव होना है, तो जिस तरीके से jayantchoudhary पहले खतौली में मदन भैया को उन्होंने सम्मान दिया, गाजियाबाद से खतौली लेकर पहुंचे, टिकट दिया और उनके लिए डोर टू डोर मेहनत की, उन्हें चुनाव जितवाया, और अब chandanchauhan को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है, तो क्या गुर्जर समाज राष्ट्रीय लोकदल का रुख कर सकता है, गठबंधन का रुख कर सकता है?
देखे तो आने वाला समय ही बताएगा, क्योंकि जो सम्मान देता है और गुज्जर कौम जो है ना, उसका सम्मान करती है जो इनका सम्मान करता है। टिकट लेने वाले तो खतौली में भी बहुत थे, परंतु आखिर उन्हें मदन भैया को ही क्यों टिकट दिया? उन्होंने समाज को ऊपर उठाने के लिए jayantchoudhary ने gujjar samaj को टिकट दिया और उनको बहुत मेहनत कर कर समाज के लोगों ने, अन्य समाज के लोगों ने खतौली से मदन भैया को विधायक बनाया। ये एक छोटी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है। टिकट तो और किसी को मिल जाता, परंतु मदन भैया को ही क्यों टिकट दिया? उन्होंने गुज्जर कौम को याद रखा कि ये कौम बहुत बहादुर कौम है और देश की आज़ादी में मुगलों को खदेड़ने का बहुत काम इस बिरादरी ने किए, इसलिए jayantchoudhary ने इनका सम्मान किया और वहाँ से टिकट देकर चुनाव जितवाया। और रही चुनाव की बात, 2024 में जो भी मतलब लोकसभा का चुनाव आएगा उसमें हम पूरे जोरों से मतलब इस बात पर मंथन करेंगे और जो हमारे समाज का मंथन का मतलब टिकट देगा उसको हम बिल्कुल उसका सम्मान करेंगे। अगर राष्ट्रीय लोकदल का कोई हमारे समाज का बीच में कोई कैंडिडेट आएगा तो उसको पूरा सम्मान मिलेगा।
देखो, अब आप फिर बात जो है कर रहे हो, अपने समाज की बात कर रहे हो कि राष्ट्रीय लोकदल से हमारे समाज का जो बीच में आएगा उसके बारे में हम सोचेंगे, लेकिन खतौली विधानसभा उपचुनाव में तो जाट समाज ने आपको वोट दिया, गुर्जर समाज के प्रत्याशी को वोट दिया, मदन भैया को वोट दिया, दलित समाज ने आपको वोट दिया, त्यागी समाज ने आपको वोट दिया, तो आप ऐसा क्यों नहीं कह सकते कि भाई राष्ट्रीय लोकदल से जो भी प्रत्याशी चुनाव मैदान में आएगा तो गुर्जर समाज उसे वोट देगा?
नहीं, ये तो देखो पार्टी निर्णय करेगी, परंतु जैसे फिलहाल आंकड़े लगाए जा रहे हैं कि भाई यहाँ से ये सीट उसके खाते में जा सकती है, राष्ट्रीय लोकदल के खाते में उसका टिकट हो सकता है। टिकट आने पर मतलब इसके बारे में विचार किया जाएगा, जैसे किसी का भी टिकट हो gujjar samaj राष्ट्रीय लोकदल के साथ रहेगा।
अगर kairana loksabha से राष्ट्रीय लोकदल से समाजवादी पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी के गठबंधन से चौधरी रुद्रसेन या फिर चौधरी इंद्रसेन का टिकट होता है तो फिर स्थिति क्या रहेगी?
चुनाव जीतेंगे जी। अगर यहाँ से चौधरी रुद्र सैन जी का टिकट होएगा राष्ट्रीय लोकदल से तो बिल्कुल स्वाभाविक सी बात से चुनाव जीत जाएंगे, इसमें कोई किसी भी प्रकार की कोई संशय नहीं है।
प्रदीप चौधरी का अगर टिकट भारतीय जनता पार्टी से हो गया और उधर राष्ट्रीय लोकदल से गठबंधन से चौधरी रुद्रसेन का टिकट हो गया तो फिर क्या स्थिति रहेगी?
देखिए, वो तो जब वोट पड़ती है और वोटिंग के बाद पता चलता है मुकाबला होगा। कांग्रेस का भी प्रत्याशी आएगा, बसपा का प्रत्याशी आएगा, परंतु जो मुकाबला रहेगा वो भाजपा और इसके राष्ट्रीय लोकदल के बीच में रहेगा, बाकी किसी के बीच में मुकाबला नहीं है रहने का यहाँ से।
सुखदेव जी, अब मेरा आपसे बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, चूँकि इस लोकसभा में गुर्जर समाज बड़ी अच्छी निर्णायक भूमिका में है, तो जिस तरीके से मैंने आपसे सवाल किया कि एक तरफ चौधरी रुद्रसेन और एक तरफ प्रदीप चौधरी, तो गुर्जर समाज फिर किस प्रकार से निर्णय कर पाएगा कि भैया वोट चौधरी रुद्रसेन को देना है या प्रदीप चौधरी को देना है? क्योंकि आप अभी बात कर रहे थे कि राष्ट्रीय लोकदल ने गुर्जर समाज को सम्मान दिया है।
देखिए, इतनी तो बड़ी गारंटी नहीं ले सकते कि हम अपने समाज की, भाई हमारा समाज एक तरफा ही, परंतु कोई भी समाज हो वो दो जगह फट जाता है। इसमें प्रदीप जी को बहुत वोट मिलेगा, भाई रुद्रसेन जी को भी वोट मिलेगा, परंतु यहाँ राष्ट्रीय लोकदल इसलिए मजबूत हो जाती है क्योंकि यहाँ पर जो अल्पसंख्यक वोट है ये ये वोट गठबंधन को जाएगा, ये सबसे बड़ा जीत का कारण बनता है। अगर यहाँ पर सभी पार्टी अलग-अलग चुनाव लड़ेंगी तो उसमें किसकी जीत होगी किसकी हार होगी इसके बारे में तो कहा जाता है। अगर गठबंधन, क्योंकि जब दो ताकतें तीन ताकतें एक जगह हो जाती हैं तो वह ताकत चट्टान की तरह सामने खड़ी हो जाती है, और राष्ट्रीय लोकदल गठबंधन जो है चट्टान की तरह सामने खड़ा हुआ है, बाकी किसी का यहाँ कुछ नहीं है। मुकाबला जो रहेगा गठबंधन और बीजेपी के बीच में रहेगा।
तो गुर्जर समाज की नाराजगी क्या भारतीय जनता पार्टी से रहेगी, जिस तरीके से आप दादरी प्रकरण का जिक्र कर रहे हैं?
नहीं, देखे, पिछली सरकार बीजेपी की थी, अब की बार भी बीजेपी की सरकार है। दुख इस बात का है कि हमें कैबिनेट मंत्रालय नहीं मिला, और कैबिनेट मंत्रालय खुद अपनी मर्जी से काम करता है, राज्य स्तर का मंत्री दूसरे का अधीन है। तो जब हमारे मंत्री एक किसी का भी ट्रांसफ़र नहीं करा सकते तो बताओ फिर जीत और हार का कारण खुद आप समझ सकते हो।
सुखदेव जी, अभी chandanchauhan की ताजपोशी के बाद हम जाट समाज के लोगों के बीच में पहुंचे और chandanchauhan की ताजपोशी को लेकर हमने उनसे कुछ सवाल किए, तो जाट समाज के लोगों का ये कहना था कि गुर्जर तो हमारे भाई हैं।
नहीं, बिल्कुल जाटों ने जो और अन्य समाज के लोगों ने हमारा साथ दिया खतौली के अंदर, उसके लिए मैं बधाई के पात्र हैं। और हो सकता है आगे gujjar samaj भी ऐसा कर सकता है, इसमें कोई ये वो नहीं है कि भाई किसी प्रकार की हमें शंका है। आने वाले समय में हम gathbandhan के साथ भी हो सकते हैं। जिस तरह से उन्होंने हमारा साथ दिया उसका ऋण उतारने का काम समाज जरूर करेगा। और ये जो भी मतलब पहले से ही जिस पार्टी ने समाज का, gujjar samaj का सम्मान किया है, उसका सम्मान हमारी गुर्जर कौम ने हमेशा से करती आई है। अब देख लीजिए, राष्ट्रीय लोकदल के चौधरी संजय सिंह थे, chandanchauhan के पिताजी, वे भी राष्ट्रीय लोकदल के कोटे से पार्लियामेंट के सदस्य बने। तो कि ये छोटा सम्मान था, ये बहुत बड़ा सम्मान था। पांच एमपी राष्ट्रीय लोकदल से चुने गए थे, पाँच या छः थे में, उनमें गुजरों का भी नाम था अपना। तो जब ये हमसे टिकट नहीं देते तो फिर वोट तो बस खाते में गिरनी। ये पांच एमएलए हमारे भारतीय जनता पार्टी में है और बस पांचों में से एक भी कैबिनेट मंत्री नहीं है, राज्य स्तर का मंत्री इसे कोई अच्छा नहीं है। यही हाल राजस्थान में आप देख लो, दूसरे राज्यों में देख लो, हरियाणा में देख लो। गुजरों को वोट लेने के काम तो करते हैं, अब भाई वोट ले लेकर और वह फिर उनको बर्फ में लगा देते हैं।
अच्छा सुखदेव जी, अब मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या gurjar samaj ने पहली बार जिस तरीके से खतौली विधानसभा उपचुनाव हुआ और पहली बार gurjar samaj एकजुट हुआ जैसा कि चर्चाएं हैं, और क्या पहली बार ही gurjar samaj ने सत्ता के विरोध में जाकर वोट करने का काम किया?
हाँ देखिए, वैसे उपचुनाव में ज़्यादातर सत्ता के लोग ही जीतते हैं, ये एक आध जगह को छोड़कर। बाकी ये पहला बार देखने को मिला अब सत्ता के विपक्ष में खतौली चुनाव मदन भैया जी ने वहाँ से राष्ट्रीय लोकदल gathbandhan ने ये चुनाव जीता है, वरना सत्ता के ही जीतते हैं। तो कुछ ना कुछ तो खूबी है समाज ने, दूसरे समाज के लोगों ने उस विधायक को वहाँ से रिजाइन किया और रिजाइन कर कर एक होनहार पुराने ये जो मदन भैया है पहले भी विधायक रहे हैं और दमदार विधायक हैं, और उसी की दमदारी के कारण वहाँ से टिकट देकर वहाँ से के लोगों ने उनको चुनाव जिताया। तो इसके लिए जयंत जी का बहुत बहुत धन्यवाद।
आप मदन भैया को होनहार बता रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वाले तो कुछ और ही बता रहे थे, वो तो उन्हें बाहुबली बता रहे थे।
देखें तो सभी में बाहुबली हैं, निर्णय जो लेती है गांव की जनता लेती है, वोट जो गिरती है जनता गिरती है। बाहुबली तो सदा ही होती आई है, जिसकी भी सत्ता आई उसी में कोई ना कोई बाहुबली होता ही आया। बाहुबलियों का जिक्र करें उसमें भी बाहुबली है, हर पार्टी में बाहुबली है, हर पार्टी में ईमानदार है, हर पार्टी में भ्रष्टाचारी भी है। व्यक्ति की पहचान उसके व्यक्तित्व की से की जाती है।
तो चलिए अब आपसे मेरा अंतिम सवाल है और सवाल यही है कि जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं, हालांकि आप खुलकर कुछ बोल नहीं पा रहे हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपका मन ये है कि jayantchoudhary जिस प्रकार से गुर्जर समाज को सम्मान दे रहे हैं तो गुर्जर समाज भी कुछ ना कुछ सम्मान राष्ट्रीय लोकदल का jayantchoudhary का करे।
बिल्कुल करेंगे जी। गुज्जर समाज का जैसा उन्होंने मतलब सम्मान किया, उसका ऋण उतारने का काम करेगा gujjar samaj.
चलिए, तो गुर्जर समाज के बड़े ही शुभचिंतक चौधरी सुखदेव सिंह जी को आपने सुना, जिन्होंने कहा है कि jayantchoudhary ने गुर्जर समाज पर जो उपकार किया है, chandanchauhan को जो सम्मान दिया है, मदन भैया को जो सम्मान दिया है, गुर्जर समाज को जो सम्मान दिया है, आने वाले चुनाव में गुर्जर समाज यह ऋण उतारने का काम करेगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।